प्रीवियस classes में हम डिस्कस कर रहे थे कि जब हमारे पास u plus we given हो या u minus we given हो तो किस तरीके से हम क्वेश्चंस को सोल्व करते हैं और हमने क्वेश्चन को सोल्व किया भी था। आज हम नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहे हैं, क्या है कि u plus we given है हमें two sine two x upon e की पावर टू वाई प्लस ई की power minus two y minus two cos two x. F z अगर एक एनालिटिक फ़ंक्शन है, विश्लेषिक फलन है, तो हमें स्मॉल एफ जेड को फाइंड आउट करना है। तो इसको सोल्व करने का मैंने आपको प्रोसीजर बताया था, तरीका बताया था। इस क्वेश्चन को भी हमें देख लेते हैं, ठीक है। मिलन थ्योरम हमने पढ़ी थी, मिलन थ्योरम ध्यान रखना है ना मिलन में। अब यहाँ पर u plus we given है और वो हमारे पास कितना है, two sine two x upon e की पावर टू वाई प्लस ई की power minus two y minus two cos two x. इसको और इजी फ़ंक्शन या फलन बना लेते हैं। देखो ये e की पावर्स में है और ये कॉस और साइन की फॉर्म में है। तो देखो इसके लिए मैं आपको एक फॉर्मूला बताता हूँ। E की पावर x जो होता है वो होता है cos hyperbolic x plus sine hyperbolic x. E की पावर माइनस एक्स होता है cos hyperbolic x minus sine hyperbolic x के क्या होता है, इक्वल होता है। और अगर हम यहाँ पर फॉर्मूले में जोड़ें, ऐड करें, e की पावर x प्लस ई की पावर माइनस एक्स, दोनों को जोड़ दो, साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास कितना बनेगा, टू कॉस हाइपरबोलिक एक्स बन जाएगा। कितना बन जाएगा, टू कॉस हाइपरबोलिक एक्स। ये चीज़ें अगर हम इस फॉर्मूले में लगा दें तो क्या बनेगा, देखो u plus v equals to ऊपर तो क्या है टू साइन टू एक्स है अपॉन ई की पावर टू वाई, ई की पावर माइनस टू वाई होता है, टू कॉस हाइपरबोलिक एक्स से सोल्व करोगे तो क्या आएगा, two cos hyperbolic two y आ जाएगा। टू वाई है यहाँ पर, हाइपरबोलिक के बाद टू वाई है, टू वाई यहाँ एक्स था, और माइनस क्या होगा, टू कॉस कितना हो जाएगा हमारे पास, टू एक्स हो जाएगा। अब इसमें क्या होगा, टू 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 से टू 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 कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास u प्लस वी जो है वो कितना आएगा, sine two x upon cos hyperbolic two y minus cos two x आ जाएगा। क्लियर है ये वाली बात। ये क्या गिवन है हमारे पास, u प्लस वी गिवन है, u प्लस वी गिवन है। अब इसके बाद जब इतना हो जाता है तो फिर हम क्या करते हैं, याद करो, इसके बाद आपको क्या मानना है, small f z equals to क्या होता है, u प्लस आयोटा वी होता है। इसको हम इक्वेशन नंबर वन देंगे।
फिर एक बार इसको आयोटा से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। Iota f z is equal to क्या होगा, आयोटा you और माइनस कितना होगा, यहाँ आयोटा स्क्वायर का मान माइनस वन और ये v होगा। इक्वेशन नंबर सेकंड दे देंगे। इक्वेशन फर्स्ट में आप इक्वेशन सेकंड को क्या कर दोगे, ऐड कर दोगे। अब इक्वेशन फर्स्ट में ऐड करोगे तो क्या बनेगा, देखो f z plus iota f z equals to u plus iota v plus iota u minus v होगा। अब यहाँ पर देखो दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है, एफ जेड कॉमन आ रहा है, क्या बनेगा वन प्लस आयोटा, बिना आयोटा वाली टर्म्स को ले लो, u minus we आएगा प्लस इसमें से दोनों में से आयोटा कॉमन आएगा तो ये बन जाएगा u plus we. इस पूरे को हम क्या मानते थे, इस पूरे को क्या अज्यूम करते थे, कैपिटल एफ जेड। इसको हम क्या मान लेते थे, u मान लेते थे, और इसको हम क्या मान लेते हैं, v मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, v मान लेते हैं। अब आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है, ये बात आपके दिमाग में आ जानी चाहिए कि इसमें हम मिलन थ्योरम लगा सकते हैं, मिल थ्योरम लगा सकते हैं। जब हमारे पास u और v, ये कैपिटल U और कैपिटल V है, जबकि पूछ हमारे पास स्मॉल f का रहा है और ये कैपिटल एफ जेड बन रहा है, तो जब भी हमारे पास u और v होते हैं तो इनके लिए हम क्या बनाते हैं, चलो पूरा लिख लो, u plus iota v। जब भी हमारे पास u और v होता है कैपिटल एफ जेड बराबर, तो इसमें मिल थ्योरम लगाते हैं। मिल थ्योरम के लिए मैंने आपको एक कंडीशन बताई थी, क्या बताई थी सर, कि उससे हम फाइंड आउट करेंगे तो capital F Z find out होगा उससे हमेशा, क्योंकि कैपिटल एफ जेड बराबर u plus iota v की फॉर्म बनाई है हमने, ठीक है। तो यहाँ पर v का मान हमें पता है कितना है, u plus we, और क्वेश्चन में भी u plus we given है। तो ध्यान देना जब भी u plus we given हो या फिर हमारे पास v की वैल्यू गिवन हो, ठीक है, उस कंडीशन में हमारे पास एफ जेड फाइंड आउट करने का क्या फॉर्मूला होता था, याद करो, integration g z comma zero plus iota h z comma zero, इसका इंटीग्रेशन डी जेड प्लस क्या होता था, सी होता था। ये चीज़ें हम निकालते थे। Where g x comma y क्या होता था, del u sorry del v upon del y होता था, और एच एक्स कोमा वाई क्या होगा यहाँ पर, डेल we upon क्या होता था, डेल एक्स होता था। ये कब की कंडीशन होती है, जब हमारे पास v given हो, v दिया हो, और u minus we है, u given था, ये मैंने आपको पहले वाली वीडियोस में करा दिया है।
तो अब आप यहाँ से आगे कैसे सोल्व करोगे, u plus we given है तो हमारे पास कैपिटल V given है यानी u plus v given है, और u plus v की जो वैल्यू है वो ये है हमारे पास, ये सोल्व करी थी हमने कितनी, sine two x upon sine two x upon कितना, cos hyperbolic two y minus cos two x होता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या निकालेंगे, ये कैपिटल में चल रहा है, अब del v upon del y निकालेंगे, और जो किसके इक्वल होता है जी एक्स कोमा वाई के, del v upon del y निकालेंगे। तो वाई के रिस्पेक्ट में आप इसका डिफ्रेंसिएशन कर दो, अवकलन कर दो, क्या होगा, cos hyperbolic two y minus cos two x, इसका क्या होल स्क्वायर, फिर ये ऊपर जाके ऐसे रह जाएगा cos hyperbolic two y minus cos two x into d y by d x, sine का क्या होता है एक्स का ज़ीरो होता है। फिर आएगा हमारे पास माइनस साइन टू एक्स तो एज it is रहेगा, और हमारे पास, अ, <clears throat> इस वाली टर्म का होगा नीचे वाली का, तो कॉस टू एक्स का तो जीरो हो जाएगा क्योंकि वाई के रिस्पेक्ट में, कॉस हाइपरबोलिक टू का क्या होगा two sine hyperbolic two y होगा। हाइपरबोलिक में माइनस प्लस नहीं आता है, साइन का कॉस हो जाता है और कॉस का क्या हो जाता है साइन हो जाता है। और ये किसके इक्वल मानेंगे हम, del v upon del y किसके इक्वल मानना आप, जी एक्स कोमा वाई के। अब हमें फाइंड आउट क्या करना होता है, जी जेड कोमा ज़ीरो, तो यहाँ लिखेंगे हम जी जेड कोमा ज़ीरो लिखेंगे, तो यानी कि एक्स की वैल्यू तो ज़ीरो रखनी है और सॉरी एक्स की वैल्यू तो जेड और वाई की वैल्यू ज़ीरो। ये पूरी टर्म तो इस ज़ीरो से मल्टीप्लाई होकर ज़ीरो और ये इसे लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो जो बाकी की टर्म बच रही है उसी को ही हम लिखेंगे किसमें, जेड में। ठीक है, देखो कैसे लिखोगे, यहाँ भी देखो ये तो हो गई पूरी टर्म ज़ीरो इसके कारण है ना, फिर जेड जी एक्स की वैल्यू यहाँ जेड रख दोगे जेड हो जाएगा, फिर two sine hyperbolic two y की वैल्यू ज़ीरो रखोगे तो इस साइन ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो इससे मल्टीप्लाई होगा ज़ीरो, पूरा ये ज़ीरो बन जाएगी ये टर्म। तो कहने का मतलब है जी जेड कोमा ज़ीरो किसके इक्वल आएगा हमारे पास, ज़ीरो के इक्वल आएगा। जी जेड कोमा ज़ीरो किसके इक्वल आएगा, ज़ीरो के इक्वल आएगा। फिर सेकंड हम क्या निकालेंगे, सेकंड हम क्या निकालते हैं, del v upon del x निकालते हैं। Del v upon del x कैसे फाइंड आउट करेंगे हम, del v upon del x कैसे फाइंड आउट करेंगे बताओ।
तो x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करना है, करो, अवकलन करो x के रिस्पेक्ट में। नीचे तो वही टर्म है, इसका होल स्क्वायर हो जाएगा cos hyperbolic two y minus cos two x, इसका क्या होगा, होल स्क्वायर होगा। फिर ये वाली टर्म कहाँ आ जाएगी हमारे पास, इसी का ही कर रहे हैं, v का x के रिस्पेक्ट में नीचे वाली का होल स्क्वायर, ये फिर ऊपर आ जाती है कॉस हाइपर अंश बटे हर से, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर से आना चाहिए भैया करना ना। फिर ये तो एज it is आएगा, x के रिस्पेक्ट में करेंगे तो इसका क्या होता है हमारे पास, साइन का होता है कॉस, तो ये हो जाएगा टू कॉस टू एक्स हो जाएगा। क्लियर है। फिर उसके बाद माइनस, उसके बाद क्या होगा माइनस साइन टू एक्स तो एज it is रहेगा, बिल्कुल रहेगा, sine two x as it is रहेगा। और इसका करेंगे तो y वाली टर्म का तो हो जाएगा जीरो, x वाली टर्म का होगा cos two x का साइन टू एक्स, तो प्लस का ही हो जाएगा टू साइन टू एक्स। क्या किया है हमने यहाँ पर, डिफ्रेंसिएशन किया है हमने टू साइन टू एक्स, अवकलन किया है। क्लियर है। अब यहाँ से आप किसकी वैल्यू निकालोगे, सेकेंड आप किसकी वैल्यू फाइंड आउट करोगे बताओ जरा, किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है हमें सेकेंड, यहाँ पर हमें फाइंड आउट करनी है किसकी value, H Z comma zero की, एच जेड कोमा जीरो की। तो ये जो भी आता है इसको हम किसके इक्वल मानते हैं, एच एक्स कोमा वाई के इक्वल मानते हैं। तो इसमें हम एच एक्स की वैल्यू तो जेड रख दें और वाई की वैल्यू जीरो रख दें। इसमें y की वैल्यू जीरो रखेंगे तो y zero हो गया, cos zero की वैल्यू होती है हमारे पास वन माइनस x की वैल्यू z रखना है तो ये बनेगा वन माइनस कितना cos to Z बन जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर देखेंगे तो ये बनेगा टू cos to Z बन जाएगा और ये बन रहा है माइनस टू आगे आ गया हमारे पास और ये साइन स्क्वायर टू एस है तो यानी कि ये बनेगा साइन स्क्वायर एक्स की जगह क्या पुट करना है, z put करना है। अपॉन, अपॉन में क्या होगा कॉस हाइपरबोलिक y की वैल्यू ज़ीरो रखनी है, ज़ीरो रखते के साथ ही ये कितना बनेगा वन बनेगा, माइनस x की वैल्यू z रखनी है तो ये बनेगा cos to Z, इसका क्या होल स्क्वायर बन जाएगा। अब इस टर्म को हम सोल्व करते हैं, देखो कैसे सोल्व करेंगे। इस टर्म को हम क्या करते हैं, सोल्व करते हैं।
टू कॉस टू जेड इससे मल्टीप्लाई होगा तो ये बनेगा two cos two z, two cos two z इस कॉस टू जेड से बने मल्टीप्लाई होगा two cos square two z बनेगा, minus two sine square two z बनेगा, अपॉन में क्या आएगा one minus cos two z का होल स्क्वायर। ठीक है, जल्दबाजी नहीं, आराम से करना है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं होगी। फिर टू कॉस टू जेड होगा, इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है, माइनस टू, तो ये बन रहा है हमारे पास देखो cos square z plus sine square z बन रहा है, अपॉन वन माइनस कितना हो जाएगा कॉस टू जेड, इसका क्या होल स्क्वायर आ जाएगा। क्लियर है ये वाली बात? बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है ये वाली बात, है ना। और सोल्व करते हैं इसको हम। देखो यहाँ पर इसकी वैल्यू हो जाएगी वन, दोनों में से दो कॉमन आ रहा है तो ये बनेगा cos two z minus one upon one minus cos two z, इसका क्या होल स्क्वायर, माइनस कॉमन ले लो तो माइनस टू, वन माइनस क्या हो जाएगा cos two z upon one minus cos two z, इसका क्या हो जाएगा होल स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पर इससे ये कैंसिल हो जाएगा तो ये आएगा minus two upon one minus cos two z आ जाएगा। ये किसकी वैल्यू आ गई हमारे पास, एच जेड कोमा ज़ीरो की वैल्यू आ गई। अब देखो ये हमारे पास क्या होता है, फॉर्मूला होता है, लेकिन ध्यान रखना यहाँ ये कैपिटल एफ जेड से स्टार्ट हुआ है, ये किससे स्टार्ट हुआ है, कैपिटल एफ जेड से। तो स्मॉल एफ जेड की वैल्यू हमें नहीं मिलेगी, हमें किसकी वैल्यू नहीं मिलेगी, स्मॉल एफ जेड की। ठीक है, एच जेड कोमा ज़ीरो हमने फाइंड आउट कर लिया और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, यहाँ पर जी जेड कोमा ज़ीरो कितनी आई थी, ज़ीरो आई थी वैल्यू। क्लियर है ये वाली बात। अब यहाँ पर जो ये मेन फॉर्मूला होता है निकालने का, लेकिन यहाँ क्या निकल के आ रहा है, कैपिटल एफ जेड। क्या होता है कैपिटल एफ का formula, G Z comma zero plus iota H Z comma zero और यहाँ होगा डी जेड प्लस सी। तो F Z equals to integration G Z comma zero की वैल्यू तो क्या हो गई ज़ीरो, और यहाँ आएगा आयोटा और इसकी वैल्यू है into minus two upon one minus cos two z into d z और इंटीग्रेशन का क्या लगा होता है, सी लगा होता है। क्लियर है बात। इसको हम एज it is क्या कर सकते हैं, सोल्व कर सकते हैं। अब जब इतना सोल्व हो जाएगा तो इसका क्या बनाएंगे हम, इंटीग्रेशन बनाएंगे। देखो इंटीग्रेशन कैसे बनेगा हमारे पास, इंटीग्रेशन कैसे बनेगा? एफ जेड इक्वल्स टू, इसे हम थोड़ा सा और सोल्व कर लें, माइनस टू आयोटा बनेगा ऊपर और वन माइनस इसमें रख देते हैं हम two cos square z minus one वाली value d z plus c, one से क्या कैंसिल हो जाएगा हमारे पास, वन हो जाएगा, नीचे बनेगा हमारे पास two cos square z, two से टू कैंसिल हो जाएगा, तो एफ जेड की जो वैल्यू आएगी वो आएगी minus iota upon cos square z d z plus c. Check करो सही है या नहीं है। क्या बनेगी हमारे पास, इससे ये नहीं कटेगा, देखो इससे ये एक नहीं कटेगा ना, इसको आप ऐसे करो, इसकी वैल्यू चेंज करो, minus two iota one minus cos two z का मान रखो one minus two sine square z वाला, अब कट जाएगा क्योंकि अंदर माइनस होगा जब ये प्लस वन से माइनस वन कटेगा, अब ये प्लस का आ जाएगा, तो एफ जेड जो आएगा अब वो क्या आएगा, integration minus two iota upon और two sine square z d z plus c हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा और ये बनेगा एफ जेड इक्वल्स टू, ये बनेगा माइनस आयोटा और integration one upon sine square z को हम लिख सकते हैं cosec square z d z plus c. ये किसका मान आ रहा है हमारे पास, कैपिटल एफ जेड का। अब कोसेक स्क्वायर जेड का जो इंटीग्रेशन होता है वो क्या होता है, minus cot z, minus minus plus हो जाएगा, तो आयोटा कॉट जेड प्लस क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। ये किसकी वैल्यू आ गई हमारे पास, कैपिटल एफ जेड की वैल्यू आ गई। बन जाएगा क्वेश्चन, बिल्कुल बन जाएगा। अभी लेकिन हमें तो क्या फाइंड आउट करना होता है, small F Z find out करना होता है। तो स्मॉल एफ जेड हमने कैपिटल एफ जेड को क्या माना था, F Z into one plus क्या माना था, आयोटा। यहाँ आ जाएगा iota cot z plus c आ जाएगा। तो अब स्मॉल एफ जेड की जो वैल्यू आएगी वो आएगी iota upon one plus iota और cot z plus c upon one plus iota. अब किसकी वैल्यू आ रही है हमारे पास, स्मॉल एफ जेड की वैल्यू आ रही है, और यही है small f z find out करना था। वो तो एक प्रोसीजर हो गया, तरीका हो गया कि हम किस तरीके से बनाते हैं। F Z equals to iota कभी भी न्यूमरेट, अ, डिनोमिनेटर में या हर में नहीं होना चाहिए, तो हम इसको चेंज करेंगे। देखो iota upon one plus iota क्या करते हैं, इसके कॉन्जुगेट से ऊपर नीचे क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, कॉट जेड आ जाएगा। इसको हम क्या मान लेते हैं, कांस्टेंट सपोज कर लो, मैंने क्या मान लिया, के मान लिया।
क्या मान लिया? के मान लिया। तो इसको हम ऊपर जो है आयोटा इंटू क्या आ रहा है? वन माइनस आयोटा, ठीक है। तो इसको हम सोल्व करते हैं कौन सी टर्म को? इस वाली टर्म को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लोगे। अब वन प्लस आयोटा और वन माइनस आयोटा, इसको हम क्या करेंगे? मल्टीप्लाई करेंगे, तो कितना आएगा ये, इसको हम सोल्व कर सकते हैं। तो इसको ऐसे करो, इसको one A plus B A minus B बन रहा है तो वो क्या होता है? A square minus B square, यानी वन माइनस आयोटा स्क्वायर का मान माइनस वन, तो ये प्लस वन हो गया, वन प्लस वन ये नीचे क्या बन जाएगा? टू, और ऊपर आयोटा से मल्टीप्लाई कर लो, iota minus iota square upon two cot z plus क्या होगा? के होगा, और आयोटा माइनस आयोटा स्क्वायर का मान कितना होता है? माइनस वन, तो ये बनेगा आयोटा वन प्लस टू और कॉट जेड प्लस टू बन जाएगा। क्लियर है? इस तरीके से हम इसको क्या कर सकते हैं? सोल्व कर सकते हैं। चेक कर लो, सही है। आयोटा यहाँ मल्टीप्लाई होगा, आयोटा आयोटा यहाँ मल्टीप्लाई होगा, माइनस आयोटा स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। आयोटा स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है? माइनस वन होती है, तो ये plus one iota one plus one upon two cot z plus ये नियतांक या कांस्टेंट क्या आ जाएगा कि इस तरीके से हम इसको सोल्व कर सकते हैं।